Hello everyone, welcome back to my channel. तो दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पर, जहां हम बातें करते हैं फैशन, ब्यूटी, लाइफस्टाइल, पूजा पाठ से जुड़े हुए ऑल इन टॉपिक पर, और मैं आपके साथ शेयर करती हूँ अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस। तो दोस्तों आज मैं आपके साथ थोड़ा सा वीडियो लेट है, दिवाली स्पेशल जो है भगवान राम जी का जो है वो श्रृंगार शेयर करने जा रही हूँ, और मैं दिखाती हूँ कि मैंने ये कैसे श्रृंगार किया और ये पोशाक कैसे क्या है। सो सारी डिटेल मैं इसी वीडियो में आपको बता दूंगी। सो सबसे पहले तो आप देखिए, मैंने red, yellow and orange, purple, blue के कॉम्बिनेशन में, इनफैक्ट इस पोशाक का बेस येलो है बट ये मल्टी कलर में है, तो इस पे हमने जो है वो अपने भगवान श्री प्रभु रामचंद्र जी का श्रृंगार किया। और ये देखिए इस तरीके से, और ये हमने इन्हें जो है वो मुकुट लगाया था दीपावली पर। बहुत ही प्यारा ये मुकुट लग रहा है, बहुत ही प्यारी स्किन जो है इनकी मुस्कान लग रही है। और इस मुकुट की जो खासियत है वो ये कि इसकी जो चमक है ना वो बड़ी सुंदर है। और इस मुकुट में एक रेड स्टोन है जो कि इस ड्रेस को बड़े ही प्यारे तरीके से कॉम्प्लीमेंट कर रहा है। तो ये मैंने जो है वो पोशाक जो है वो दीपावली पर पहनाई थी हमारे भगवान श्री रामचंद्र जी को, और ऐसे लग रहे हैं हमारे प्रभु जो है वो इस स्वरूप में, श्रृंगार में। आपको कैसे लग रहे हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। और अब मैं आपको दर्शन करवाती हूँ मैया सीता के, और कुछ ऐसा सा श्रृंगार है हमारी सीता मैया का, और इनका सेम वही जो पोशाक है वही मैंने पहनाई और बहुत प्यारी लग रही है हमारी सीता मैया। ये देखें आप इस तरीके से, जी हाँ, तो बहुत सुंदर लग रही हैं। येलो एंड मल्टी कलर के कॉम्बिनेशन में मैंने इनका भी श्रृंगार किया है। और सेम ये जो नेकलेस इन्होंने पहना है इसी का सेम गोल्डन कलर का जो है वो हमारे प्रभु रामचंद्र जी ने पहना है। सो ये तो हमने किया है इनका श्रृंगार। कैसे लग रहा है ये श्रृंगार मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। बहुत प्यारी लग रही है हमारी सीता मैया। और ये विग्रह काफ़ी जो है वो छोटे हैं, तो थोड़ा सा होता ना कि वो जैसे युगल सरकार का श्रृंगार होता है वैसा तो नहीं हो पाता है, लेकिन हाँ फिर भी बहुत बहुत सुंदर स्वरूप है। और देखिए ये तो हमारे देखने के नज़रिए पर डिपेंड करता है कि हम क्या देख रहे हैं और हमें क्या ही चीज़ नज़र आ रही है, है ना। तो चलिए अब मैं आपको जो है वो भगवान श्री लक्ष्मण जी के दर्शन करा देती हूँ कि वो कैसे लग रहे हैं श्रृंगार में, और फिर मैं एक साथ कंप्लीट राम दरबार के दर्शन आपको जो है वो करा दूंगी। तो ये जो है वो हमारे प्रभु श्री रामचंद्र जी हैं, और ये मैं इनका जो है वो श्रृंगार किया। येलो कलर की धोती पहना के सेम कलर का जो है वो सॉरी ये हमारे <laughs> लक्ष्मण जी हैं। वो मुँह दिमाग में ना वो पता नहीं क्या रहता है। तो साइड से बताया जा रहा है कि नहीं भाई, ये जो है वो रामचंद्र जी, लक्ष्मण जी हैं। हाँ तो ये जो पोशाक है, इसका पटका मैंने उन्हें पहनाया और धोती मैंने अलग से परचेज़ की थी क्योंकि इस पोशाक में सिर्फ़ धोती और लहंगा आया था जो कि सीता मैया और भगवान रामचंद्र जी ने पहन लिया। तो लक्ष्मण जी को मैंने उसी का सेम पटका पहना के और कंट्रास्ट में इस पोशाक को पहनाया। ऐसा मैंने इनको मुकुट लगाया, बहुत ही प्यारा लग रहा है ये मुकुट भी। और इस तरीके से जो है हमने अपने भगवान श्री लक्ष्मण जी का जो है वो श्रृंगार किया। और ये देखिए, सेम कंट्रास्ट ही है, येलो ही धोती पहनाई, बहुत बड़ा परिवर्तन इसमें नहीं है। और अब मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे लग रहे हैं हमारे प्रभु रामचंद्र जी और लक्ष्मण जी और सीता जी एक साथ में। ये राम दरबार आपको कैसा लग रहा है वो मैं आपको दर्शन कराती हूँ।